Welcome back viewers. Crash course का आज तीसरा दिन है जिसमें आज हम लोग देखेंगे चूज द करेक्ट सेंटेंस, सही वाक्य को चुने। या आपके एग्जाम में बहुत सारा क्वेश्चन आता है चूज द करेक्ट सेंटेंस, सही वाक्य को चुनना होता है। इसमें आपके पास नॉलेज होना, होना चाहिए, टाइम एंड टेंस का ऑब्वियसली नॉलेज होना चाहिए आपके पास, कहाँ पे कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगेगा उसका नॉलेज होना चाहिए, आर्टिकल का नॉलेज होना चाहिए, नाउन का नॉलेज होना चाहिए। इन सारे चैप्टर्स को मिला करके आपके एग्जाम में पूछा जाता है चूज द करेक्ट सेंटेंस, चुने सही वाक्य को। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। We has been reading this novel since eight years. सबसे पहले आपको फाइंड आउट करना होता है इसमें एरर को कि कौन सा सेंटेंस में एरर है, मतलब गलती है। तो यहाँ पे देख रहे हैं पहले ही है आपका वी हैज, वी के साथ हैज नहीं आता, सेंटेंस गलत है आपका। We have been reading this novel for eight years, हम लोग आठ वर्षों से इस उपन्यास को पढ़ रहे हैं, तो सेंटेंस आपका सही है। Option B will be the correct answer. देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकेंड को। Yesterday we are going to meet him this time, कल हम लोग इस समय उससे मिलने जा रहे हैं। यस्टरडे वर्ड है ना, यस्टरडे that means क्या, पास्ट को इंडिकेट करता है, और जब चीज़ें पास्ट को इंडिकेट करता है तो प्रेजेंट का इज आर एम कहाँ से आएगा, तो ऑप्शन ए गलत है। बी है yesterday we have gone to meet him this time. आप याद रखेंगे यस्टरडे जो है सो पास्ट का वर्ड है और दिस टाइम जो है सो कॉन्टिन्यूस का वर्ड है। That means ये दोनों मिलकर फॉर्मेशन करेगा किस टेंस को, पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस को, जबकि ये प्रेजेंट परफेक्ट है, ये भी गलत हो गया। Yesterday we were going to meet him this time, कल हम लोग इस समय उससे मिलने जा रहे थे, बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन सी। क्वेश्चन थर्ड है आपका, Rohan is not as taller as Raman. Rohan उतना लंबा नहीं है जितना कि रमन। टॉलर वर्ड का यूज कर दिया, टॉल का कंपेरेटिव बना दिया टॉलर, और दोनों तरफ लगा दिया है as, that means positive degree को दिखाना है ना, तो एज जैसे लग जाता है एज तो वो पॉजिटिव डिग्री को दिखाता है, तो कंपेरेटिव यहाँ पे आ गया टॉलर, इसलिए ये सेंटेंस क्या है, गलत है। Rohan is not as the tallest, superlative degree हो गया, पॉजिटिव दिखाना है, फिर ये सेंटेंस क्या है, गलत है। Rohan is not as tall as Raman, Rohan उतना लंबा नहीं है जितना कि रमन, सेंटेंस बिल्कुल आपका सही है, tall. Option C will be the correct answer. इसमें जितने भी क्वेश्चन को आप देख रहे हैं वो आपके प्रीवियस ईयर में ऑलमोस्ट पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसी टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है। सो वीडियो के लास्ट तक बने रहेंगे। अच्छा लगे तो चैनल लाइक्स करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स करके बताएं। Jeans was not permitted in our school, jeans जो है वो हमारे स्कूल में परमिटेड नहीं है। तो जीन्स जो है मतलब संसार के वैसे वस्तु, बताए होंगे नॉन चैप्टर में, संसार की वैसी वस्तु जो दो एक ही प्रकार के अंगों से मिलकर बना होता है, एक अंग यदि अलग हो जाए तो वो बेकार हो जाती है, तो उसे आप प्लुरल समझते हो। जैसे जीन्स है, जीन्स का देख रहे हैं दो तरफ से होता है ना, तो यदि आपका एक पैर वाला फट जाता है तो क्या दूसरे पहन के जा सकते हो? नहीं जा सकते हो। इस तरह से आपका गोगल्स है, चश्मा, तो चश्मे का यदि आपका एक शीशा उसका खराब हो जाए तो आप दूसरा पहन के नहीं जा सकते हो, चश्मा आपका बेकार हो जाता है। इस तरह से वर्ड आपका सीजर्स, कैंची, सीजर्स कैंची, तो कैंची का यदि एक भाग खराब हो जाए तो दूसरे भाग, भाग का आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इन सारे वर्ड को आप किसमें रखते हो, प्लुरल के रूप, प्लुरल कैटेगरीज में रखते हो। तो प्लुरल के साथ वॉज आएगा क्या, नहीं आएगा, सेंटेंस गलत है। Jeans were not permitted in our college, ये सेंटेंस आपका बिल्कुल सही है, option B, jeans were not permitted in our college. Question number five है myself is Aman Kumar, sentence गलत। कोई स्टाइल से बोल देता है my self Aman Kumar या myself is Aman Kumar, sentence आपका गलत है। माई इज अमन कुमार बिल्कुल गलत है, क्योंकि पहले सब्जेक्ट आएगा उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के बाद नहीं आएगा आपका हेल्पिंग वर्ब, या फिर आप जो पजेसिव केस होता है उसके बाद आप हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं कर सकते हैं, सब्जेक्टिव केस के बाद आता है। I am Aman Kumar, option C will be the correct answer. Me is Aman Kumar गलत है, option C, me I am Aman Kumar. Question number six है आपका, ही हर्ट हिमसेल्फ, उसने खुद को चोट पहुंचाया, ही हर्ट हिमसेल्फ, तो ही हर्ट हिमसेल्फ यहाँ पे है। सेकेंड है आपका ही हर्ट्स हर सेल्फ, जब उसने खुद को चोट पहुंचाया तो ही का जो पजेसिव फॉर्म आप you, reflexive form use करते हो तो ही का क्या होता है, हिमसेल्फ ना, तो हर सेल्फ यहाँ पे है, ये सेंटेंस आपका गलत है। He hurts himself, none of this. देखिए ऑप्शन ए जो है आपका ही हर्ट हिमसेल्फ, उसने खुद को चोट पहुंचाया, और ही हर्ट्स हिमसेल्फ तो वो खुद को चोट पहुंचाता है, दोनों सेंटेंस सही है ए और सी, ऐसा आपके एग्जाम में हो जाता है। तो आप क्या करेंगे ऐसे कंडीशन में, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, ही हर्ट हिमसेल्फ, उसने खुद को चोट, चोट पहुंचा, ये पास्ट इंडेफिनिट है जबकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है, दोनों सेंटेंस सही है यहाँ पे, लेकिन आप करेक्ट क्या करेंगे, option A, he hurt himself. Seven number question है I wish were I young again, काश मैं फिर से यंग होता, युवा होता। I wish was I young again, I wish I were young again, option C यहाँ पे सही होगा, काश मैं फिर से युवा होता, I wish I वर। जब आप कल्पना करते हो, किसी चीज़ को इमेजिन करते हो, तो वहाँ पे सारे सब्जेक्ट के साथ आप यूज करते हो were, I wish I were, है ना। तो आई के साथ जनरली यूज तो होता है वॉज, लेकिन वहाँ पे क्या आया, वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर आपका, she is the girl whose name is Ravi, वह वही लड़की है जिसका नाम क्या है, Ravi. She is the girl whom name is Ravi, she is the girl who name is Ravi, she is the girl that name is Ravi. सही क्या होगा आपका, ऑप्शन ए सही है। शी इज द गर्ल, यह वही लड़की है, हुज नेम इज रावी, जिसका नाम क्या है, रावी। हुज जो है ना वो पजेसिव फॉर्म होता है, हु हुम हुज, तो पजेसिव फॉर्म सही है आपका बिल्कुल, हुज नेम इज रावी, जिसका नाम क्या है, रावी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन।
Your informations are incorrect, information में लगा दिया एस, सेंटेंस आपका गलत हो गया, क्योंकि इंफॉर्मेशन एक अनकाउंटेबल नाउन है, उसमें आप एस या एस का यूज नहीं कर सकते हो। You correct are information गलत है। Your information is correct, बिल्कुल सही, your information is correct. D जो है आपका you information है ना, तो your information चलेगा, आपका इंफॉर्मेशन सही है, option C. Question number ten है, this girl has never seen the Taj Mahal, यह लड़की ताजमहल कभी नहीं देखी है। तो सही है बिल्कुल, this girl has never seen the Taj Mahal, यह लड़की कभी ताजमहल नहीं देखी है। Is never seen नहीं होगा, क्योंकि is R M के बाद तो we four आता है, वॉज के बाद भी we four आता है, तो ये गलत हो जाएगा। Option A will be the correct answer. Question number eleven है, they live in a apartment. Apartment, apartment जो है ए वर्ड है, तो ए तो ए लेटर है ना, ए लेटर क्या होता है आपका, वॉवेल होता है, तो यहाँ पे ए है इसलिए ये गलत है। अपार्टमेंट से पहले एन का यूज़ किया, लेकिन ये ऑफ कहाँ से आ गया, they live in of an apartment, गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है, they live in an apartment, वे लोग रहते हैं एक अपार्टमेंट में, जिसे फ्लैट बोलते हो उसे अमेरिकन वाले क्या बोलते हैं, अपार्टमेंट बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं, Sid can play tennis as good as his brother. Sid खेल सकता है टेनिस उतना ही अच्छा जितना कि उसका भाई। Sid will play tennis as better. देखिए एज के बीच में, एज एज है ना, उसके बीच में जब आएगा तो वो चीज़ें पॉजिटिव डिग्री में होनी चाहिए, कंपैरेटिव डिग्री नहीं चलेगा या सुपर सुपरलेटिव डिग्री वहाँ पे नहीं चलेगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, Sid can play tennis as good as his brother. Sid खेल सकता है टेनिस उतना ही अच्छा जितना कि उसका भाई। Option A will be the correct answer. Next question है आपका thirteen number, I have a work to do. मेरे पास एक काम है करने को। आप याद रखेंगे वर्क, जैसे एल आई लाई से पहले आप लगा देते हो ए वर्ड का, है ना, तो कुछ चीज़ें, कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिसके पहले आप ए वर्ड का यूज़ करते हो, चाहे वो अनकाउंटेबल ही क्यों ना हो। तो ऑप्शन बिल्कुल ए सही है, I have a work to do, मेरे पास काम है करने को, I have a work to do, option A. Question number fourteen है, that was sure a mistake, गलत है, यह निश्चित गलती था, वो निश्चित गलती था। That was a sure mistake, sure से पहले ए वर्ड लगा दिया, बिल्कुल गलत है। That may be sure a mistake, वो हो सकता है निश्चित एक गलत न, ये भी गलत है। That was surely a mistake, वो निश्चित रूप से गलत हो सकता था। That was surely a mistake, बिल्कुल सही आपका, that was surely a mistake, option D. Question number fifteen है, they did not laugh at you and I. देखिए एट जो है ना एक प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन के बाद आप सब्जेक्टिव केस का यूज नहीं करते हो। वे लोग नहीं हंसे तुम पर और मेरे पर, तो ये आई है सब्जेक्टिव केस गलत है। You and me, they did not laugh at you and me, ये बिल्कुल सही है आपका, ऑप्शन बी सही होगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, You, he and me are going to meet her. आप याद रखेंगे two three one, two three one का मतलब क्या है फॉर्मूला, टू मतलब सेकेंड पर्सन, थ्री मतलब सॉरी हाँ टू मतलब सेकेंड पर्सन, थ्री मतलब थर्ड पर्सन और वन मतलब first person. Two, two three one, पहले आप यूज करोगे सेकेंड पर्सन का, फिर आप यूज करोगे थर्ड पर्सन का और फिर फर्स्ट पर्सन का। तो देख रहे हैं एक ही में है ऐसा चीज़। Option C, you, he and I are going to meet her, चूँकि सब्जेक्ट प्लुरल है तो यहाँ पे आर हेल्पिंग वर्ब में आएगा। You, he and I are going to meet her, तुम, मैं और वह जा रहे हो उससे मिलने। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। वन मोमेंट वेट करिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हो गया, सेवनटीन से देखेंगे। प्रिया इज ऑनेस्ट, प्रिया ईमानदार है। तो ऑनेस्ट से पहले आपने क्या लगाया, ए। जब आपको याद होगा कि एडजेक्टिव के पहले आप किसी आर्टिकल का यूज नहीं कर सकते हैं, कब तक, तो जब तक कि एडजेक्टिव के बाद कोई नाउन ना आए। तो ए एन जो भी लगाए आप द, सबका सब गलत है। सही क्या होगा आपका, Priya is honest, option D, Priya is honest. हाँ, यदि यहाँ पे ऑनेस्ट के बाद गर्ल भी होता, Priya is an honest girl, तब आप बोल सकते थे Priya is an honest girl, लेकिन चूंकि वहाँ पे नाउन तो है नहीं तो उसके पहले एडजेक्टिव के पहले आप यूज़ नहीं करोगे क्योंकि वहाँ पे नाउन नहीं है। Aman is as bad as Suman, Aman उतना ही बैड है जितना कि सुमन। तो पॉजिटिव डिग्री है, बिल्कुल सही है। एज एज के बीच में क्या आप यूज़ कर रहे हो, बैड। ये यहाँ पे बैड का ही कंपेरेटिव डिग्री होता है वर्स, और उसी का सुपरलेटिव डिग्री होता है वर्स्ट। तो ये दोनों आपका गलत है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, Aman is as bad as Suman. Question number nineteen, the police has arrested him, police ने उसे अरेस्ट कर लिया है। पुलिस जो कि एक, अ, पुलिस को आप क्या समझते हो, सिंगुलर या प्लुरल? ये आपका प्लुरल होता है। अब इसे सिंगुलर कैसे बनाए, तो पुलिस में यदि आपने एम ए एन मैन लगा दिया तो पुलिस मैन, जैसे my brother is a police man, my brother is a police man. अब उसका प्लुरल कैसे बनाएंगे, जैसे पांच पुलिस वाले हैं तो कैसे बोलेंगे, five police men, police men, M E N men, five police men are coming here, पांच पुलिस वाले यहाँ आ रहे हैं, तो वैसे बनाते हैं। लेकिन यदि केवल और केवल पुलिस हो, that means वहाँ पे आप प्लुरल वर्ब का यूज करोगे, जो कहाँ है ऑप्शन सी में, the police have arrested him, police ने उसे अरेस्ट कर लिया है, गिरफ्तार कर लिया है। Question number twenty, if they would try they would succeed, यदि वे लोग ट्राई किए होते तो वे लोग सक्सेस हुए होते। अब देखिए दो बार वुड का यूज नहीं हो सकता है एक ही सेंटेंस में, दो बार वुड का यूज नहीं हो सकता है। टाइम एंड टेंस देखिए पास्ट इंडेफिनिट टेंस को, उसमें बताए होंगे उस वीडियो में कि दो, आप दो बार एक ही सेंटेंस में वुड का यूज नहीं कर सकते हो। If they had tried, They would succeed, यहाँ पे हैड वर्ड का यूज कर दिया, बिल्कुल गलत है। ये अगर यहाँ पे वुड है तो इस तरह पास्ट इंडेफिनिट आएगा ना, जो कि ऑप्शन सी में है। If they tried they would succeed, यदि वे लोग ट्राई किए होते तो वे लोग सक्सीड हुए होते, वे लोग सफल हुए होते। और भी क्वेश्चन है इसमें, देखिए तो नहीं हो गया, ठीक है, यहाँ तक ही वीडियो था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ट्वेंटी क्वेश्चन आज का था, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you very much for watching the.